हेलो भाई लोग, क्या हाल है? सभी हाल बढ़िया होंगे। इसके अलावा अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। इसके अलावा बेल आइकन को भी ऑल पे जरूर कर दे, ताकि यहाँ पर जब भी आपके पास नोटिफिकेशन आए तो उसके साथ में जल्दी से जल्दी आप एपिसोड को देख पाए। चलिए फिर बिना किसी देर के शुरू करते हैं एपिसोड को। चलो चलो जल्दी से हम लोग यहाँ पर इथर हॉल के अंदर चलते हैं। यहाँ पर अक्षय अभी उन सभी से कहता है, बात कुछ ऐसी थी चाहे से ये चारों चारों कुछ ही बोल रहे हो, लेकिन इनकी जो बातें थी ना, ये कुछ ऐसा था जैसे कि यहाँ पर कोई उसके चेहरे के ऊपर दे तमाचे दे तमाचे मार रहा हो, क्योंकि वास्तव में उसकी जो सारी टेक्निक्स थी ना, वह ऐसे कोई नॉर्मल टेक्निक्स थोड़े माना जा सकती थी। आखिरकार वो भी एक माहिर उस्ताद था। तो जल्दी ही यहाँ पर अब सभी सभी टोकन का यूज करते हैं और इथर हॉल के अंदर चले जाते हैं। जैसे वो इथर हॉल के अंदर चले जाते हैं, उसके साथ में वो वहां से वीडियो को खरीद लेते हैं। बात कुछ ऐसी थी कि यहाँ पर जो इथर हॉल है ना, उसके अंदर सारी सारी रिकॉर्डिंग्स को किया जाता था, ताकि यहाँ पर आगे आने वाले समय के अंदर कोई भी लड़ाकू अगर यहाँ पर किसी से कुछ सीखना चाहता है ना, तो वो उस चीज को सीखने के लिए उस वीडियो का यूज कर सकता था। वहीं अब एक एक करते हुए आखिरकार यहाँ पर जो अक्षय था उसने सारी सारी वीडियोस को देख लिया था और वो वहीं पर अपना सर हिला रहा था। हम्म, मैं समझ गया कि आखिरकार क्या हुआ है। बात कुछ ऐसी कि उस बंदे ने ना यहाँ पर तुम सभी की गलतियों को पकड़ लिया था। वास्तव में यहाँ पर अभी तुम सभी की गलतियों की तरफ ही वह वार कर रहा है। वह वहां पर उसको एक बार के अंदर ही परख चुका था कि वास्तव में यहाँ पर वो बंदा किस तरह से काम कर रहा था। लेकिन फिर भी यहाँ पर वह जो भी था ना, वो बहुत ज्यादा भयानक था, क्योंकि आखिरकार यहाँ पर टेक्निक के अंदर किसी भी गलती को पकड़कर केवल एक तलवार को फेंक कर उसको सर को यहाँ पर उड़ा दिया जाना और उसके अंदर तलवार को गोप देना, ये कोई नॉर्मल चीज नहीं मानी जा सकती थी। तुम सभी नालायक हो, आखिरकार तुम लोगों ने अब मेरी नाक कटवा दी है। अब मैं तुम्हें क्या ही बोलूं, चलो छोड़ो। वैसे भी यहाँ पर जो तुमने अपनी टेक्निक्स का यूज किया है ना, वह संत वन के ऊपर जाने के बाद में ना उनकी ताकत कम हो जाती है। चलो कोई बात नहीं, अब एक काम करो कि यहाँ पर आज तुम सौ बार उन्हीं सेम टेक्निक्स को बार बार यूज करोगे जब तक तुम उसके अंदर अच्छे नहीं हो जाते हो। तो उसके साथ में सभी सभी अपना सर नीचे झुकाए हुए थे और वह कहते हैं हाँ हाँ ठीक है एल्डर। और उसके साथ में यहाँ पर अब जो अक्षय था वह दूसरी तरफ पलटता है और कहता है, और वेल यहाँ पर जो वह ब्लैक आई है, जैसे यहाँ पर वह फिर से इस ईथर होल के अंदर आए ना, तो मुझे बता देना, मुझे उससे मिलना है। तो वहीं दूसरी तरफ उसकी वो बात सुनने के साथ में ही ना, वह तीनों चारों अपने सर हिला देते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ वह कहता है, मैं भी देखना चाहता हूँ कि आखिरकार कौन है वो, कौन है वो बंदा जो इसने यहाँ पर मेरे इन सभी जूनियर्स को हराया है। आखिरकार मैं भी देखना चाहता हूँ कि मेरी तलवारबाजी के सामने कौन ही टिक सकता है। मैं उसके घमंड को अच्छी तरह से खत्म कर दूंगा, बिल्कुल रबड़ लेके उसको मिटा दूंगा। ब्लैक आई, तुम वापस आओ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। वहां पर वह अक्षय ऐसा कहता है और ये सब कुछ कहते हुए ना उसके चेहरे के ऊपर एक खतरनाक सी मुस्कान थी। वहीं जहाँ पर जो एल्डर अक्षय थे वह उन चारों की इस तरह से क्लास ले रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ वही भूरे कपड़े पहने हुआ वह लड़का यहाँ पर एक जगह पर बैठा हुआ था और उसके कानों के अंदर भी आखिरकार यहाँ पर वह सारी सारी चीजें लग गई थी। दिलचस्प।
जूनियर जूनियर अंशुल, तुम्हें भी यहाँ पर हरा दिया गया है। वास्तव में जब यहाँ पर वो सुनता है कि यहाँ पर उसके जूनियर को भी हरा दिया गया था, उसके साथ में अब उसको है ना उस लड़के के अंदर बहुत ज्यादा दिलचस्पी आ जाती है जिसने यहाँ पर ब्लैक आई बनकर यहाँ पर उनको हराया था। अब वो पता नहीं कौन था, आखिरकार लड़का था, लड़की थी या फिर कोई और था, लेकिन फिर भी वास्तव में उसको भी उसे हराना था। फिर वो अपने पास में बैठे हुए किसी से कहता है ठीक है, जैसे यहाँ पर वो ब्लैक आई वापस से इधर हॉल के अंदर आ जाए तो उसके बाद में मुझे कह देना। इतना कहने के साथ में जो उसके पास में एक तलवार थी वो उसको लेता है और उसके साथ में अपने सामने वाली बेंच के ऊपर मार देता है। अगले पल उसके वहां पर दो टुकड़े हो जाते हैं। तुम कमीनी। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर जो आयशा थी वो अपने चेहरे के ऊपर यहाँ पर अभी कुछ लगा रही थी। बात कुछ ऐसी थी कि यहाँ पर जब उसने उसके हाथ के दो चार चाटे खाए थे ना, उसके बाद में उसकी हालत पूरी तरह से खराब हो गई थी। इस बार यहाँ पर वह सामने वाले से बहुत ज्यादा खतरनाक गुस्सा थी और इसी वजह से यहाँ पर उसका गुस्सा उसने उस लड़की के ऊपर निकाल दिया जो भी उसके चेहरे के ऊपर वह सब कुछ लगा रही थी। कमीना जोशुआ, उसकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि उसने यहाँ पर उस पट्टी बंधे हुए मम्मी के साथ में मेरे को लड़ाया और उसकी वजह से यहाँ पर मेरे को यह सब कुछ सहना पड़ गया था। क्या वास्तव में वो जीना नहीं चाहता है? उसको पता नहीं है क्या मेरी वजह से यहाँ पर वह बचा हुआ था? लेकिन नहीं, उसको शुक्रिया कहने की जगह यहाँ पर मुझे इस तरह से पिटवाया गया। आज ये जोशुआ नहीं बचने वाला है। आज तो मैं टीचर को बोलकर इसको यहीं पर ही मरवाऊंगी जरूर। यहाँ पर वो लड़की बहुत ज्यादा भयानक लग रही थी और इस जगह पर यहाँ पर उसकी जो आवाज थी वह चुड़ैल की तरह लग रही थी। तो वही एमा कहती है, चिंता मत करो, आज यहाँ पर वह मारा जाएगा और सुबह का सूरज वह नहीं देख पाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर आयशा कहती है, हाँ ठीक है टीचर, आप ये काम तो कर देंगे, लेकिन आप ये बताइए आखिरकार मेरे चेहरे का क्या होगा? यहाँ पर मेरा चेहरा पूरी तरह से खराब हो गया है, क्या पता यहाँ पर सीनियर मेरे को यहीं पर ही छोड़कर चले जाए, कहीं यहाँ पर मेरा पूरा चेहरा बिगड़ तो नहीं जाएगा ना? तो वहीं यहाँ पर एमा कहती है, अरे अरे इसकी चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, जो तुम्हारे सीनियर आरुष है ना, उन्होंने पहले तुम्हारे लिए ये भेजा है, इसको लगाओ और यहाँ पर जल्द ही तुम्हारा चेहरा पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। यहाँ पर एमा उससे कहती है, क्या क्या वास्तव में सीनियर ने मेरे लिए ये भेजा है? जैसे यहाँ पर आयशा वो बात सुनती है तो उसके साथ में उसकी आंखें यहाँ पर ही चमक उठती है। हाँ हाँ भाई, गोल्ड डिगर कहीं की, आखिरकार यहाँ पर तेरी इरादे सब समझ रहा हूँ मैं। वहां पर वास्तव में उस बेचारे बंदे का काट कटुकर यहाँ पर आकर बैठी थी, इसलिए बोलते हैं गाइस दूर रहा करो ऐसी लड़कियों से। शक शक शक। वहीं दूसरी तरफ जहाँ पर वह सभी इसी तरह से चल रहा था तो वहीं आसमान के अंदर बहुत सारे तीर दिखाई देते हैं। नीचे यहाँ पर एक कैरेज जा रही थी और वह कैरेज किसी और की नहीं थी, वह घोड़ा गाड़ी यहाँ पर जिसके अंदर जोशुआ और विम बैठे हुए थे। जितने भी तीर अभी नीचे की तरफ बढ़ रहे थे वह सभी सभी संत नाइन के लड़ाकों के द्वारा छोड़े गए थे। वास्तव में उनकी पावर बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। वहीं जोशुआ भी उस चीज को सहन कर लेता है तो वही कहता है टीचर ये ये इतने सारे तीर हमारी तरफ आ रहे हैं। तो वह विपिन कहता है तुम्हें अभी यहाँ पर मौका मिलेगा बाद में, अभी इस सब को ऐसे ही रहने दो। उसके साथ विपिन कहता है। वहीं दूसरी तरफ अचानक से जो वेदांत था वो भी उस चीज को देख लेता है ए तुम सभी तुम सभी यहाँ पर आखिरकार क्या मेरे यंग मास्टर को नुकसान पहुंचाना चाहते हो? तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि तुमने यहाँ पर इस तरह से उनके ऊपर किसी तरह का दांव लगा दिया है? आज कुछ भी हो जाए मैं यहाँ पर अपने यंग मास्टर को बचा कर रहूंगा। वेदांत तो कितने खतरनाक वे के अंदर बाहर निकल कर आ जाता है। इस जगह पर उसकी आंखों के अंदर अंगारे जल रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे कि यहाँ पर वह सामने वाले की खट्टर काट देगा। लेकिन जब वो ऊपर तीरों को देखता है ना तो उसके साथ में उसको बहुत ज्यादा खतरनाक दबाव महसूस होने लगता है। वह जल्दी अपने पास में एक चाबुक होता है, उसको चला देता है। हालांकि चाबुक यहाँ पर उन सभी तीरों के सामने कुछ भी नहीं था। लेकिन फिर उसके साथ में यहाँ पर अब वह ऊपर की तरफ चला जाता है ताकि वह उस गाड़ी के ऊपर खड़ा होकर है ना सारे तीरों को अपने शरीर के ऊपर ले ले, ताकि यहाँ पर उसके यंग मास्टर को वहां से भागने का मौका मिल जाए। उसके साथ में यहाँ पर वो ऐसा करता है और अपनी आंखें बंद कर लेता है। लेकिन फी, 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 यहाँ पर जो सारे सारे तीर थे शक वहां पर जमीन के ऊपर जाकर लग जाते हैं। एक भी तीर ना तो यहाँ पर घोड़े के ऊपर लगा था ना ही घोड़ा गाड़ी के ऊपर लगा था। वह तीर यहाँ पर आसपास के अंदर ऐसे गिर जाते हैं जैसे कि पूरे घोड़ा गाड़ी के चारों तरफ यहाँ पर किसी तरह का बैरियर बना दिया गया हो। हैं, ये क्या है? अबे ये तीर यहाँ पर क्या हमें मारने आए थे या फिर खिलौना खेलने के लिए आए थे? यहाँ पर वेदांत पूरी तरह से हैरान था। अबे तुम सभी क्या कर रहे हो बेवकूफ इंसानों, अगर तुम्हें मारना है तो ढंग से मारो ना, आखिरकार क्या तुम लोगों से निशाना भी नहीं लग रहा है। वेदांत ने जब देखा कि सारे सारे तीर इधर उधर जाकर गिर गए थे तो उसके साथ में वो बड़ा ही हैरान था और इधर उधर देखने लगता है। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर जो तीरंदाज थे वह सभी सभी अभी अंधेरे के अंदर छिपे हुए थे। उन सभी ने काले कलर के निंजा कपड़े पहने हुए थे। उन सभी के हाथों के अंदर यहाँ पर वो पड़ा हुआ था। वहीं यहाँ पर उनका जो बॉस होता है, तुम सभी यहाँ पर क्या पागल वागल हो गए हो क्या, या फिर तुमने यहाँ पर नशा कर कर आए हो? आखिरकार तुमसे एक निशाना नहीं लगता है और इसके अलावा कोई तुम्हें कोई छोटी सी आंख के ऊपर तो ना निशाना लगाना है। अबे तुम्हारे सामने यहाँ पर एक बड़ी सारी गाड़ी पड़ी है, तुम उसके ऊपर भी एक निशाना तक नहीं लगा सकते। तो वहां पर वह उन सभी से कहता है। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर वह सभी सभी फिर से तैयार हो जाते हैं और एक और बार बहुत सारे तीर सीधे उस घोड़ा गाड़ी के ऊपर चला देते हैं। शक शक। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर अचानक से जैसे ही वह सारे सारे तीर उस तरफ बढ़ने लगते हैं तो वेदांत भी उनको देखने लगता है। लेकिन अचानक से आ आ यहाँ पर जो सारे तीर थे ना वो फिर से मुड़ते हैं और you direction लेकर वहां पर से उनकी तरफ आ जाते हैं और उनमें से बहुत सारे वहीं पर ही मारे जाते हैं। क्योंकि इस बार जो सारे सारे तीर थे ना वो तो ना तो सीने में लग रहे थे ना कहीं और जाकर लग रहे थे, वह सभी सभी उनके सर के ऊपर जाकर लग रहे थे। अबे ये क्या कर रहे हो, हमें खुद को नहीं मारना है, उनको मारना है, वापस मारो। बॉस फिर से जोर से चिल्लाता है। उसके साथ में यहाँ पर फिर से शक शक करते हुए यहाँ पर बहुत सारी तीरें चला दी जाती है। हालांकि फिर से यहाँ पर फिर वह सारी तीरें थी ना वो यू टर्न लेती है और फिर से पीछे की तरफ आकर गिरती है और इस बार दो और गिरे। उसके साथ में बॉस कहता है, अबे गधेड़ो यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम लोग, तुमको इस तरह से ट्रेनिंग किसने दी है? आखिरकार तुम ये कौन सा बो एरो टेरो लगा के यहाँ पर चला रहे हो, यहाँ पर तुम्हारे पास में मैग्नेट वगैरह तो नहीं है ना जो तुम्हारे पास में वापस आकर गिर रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर वो बॉस आगे बढ़ता है और जल्दी से उनके में से एक के पास में से वो तीर ले लेता है और कहता है अब देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ कि क्या करते हैं और कैसे करते हैं। उसके साथ में वो जल्दी से तीर का यूज करता है और सीधा इस बार वेदांत के ऊपर निशाना लगा देता है। इस बार उसकी उस तीर के अंदर है ना ग्रेट संत स्टेज टू की पावर भरी हुई थी। वेदांत का शरीर वहीं पर ही अकड़ जाता है। क्या आज मैं यहीं पर ही मरूंगा? मेरे को तो यहाँ पर अपने यंग मास्टर का ध्यान रखना था। चलो कोई बात नहीं, आज उनके लिए यहाँ पर मैं जान देने के लिए भी तैयार हूँ। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर जहाँ वह उस तीर को अपने सीने के अंदर लगने की कोशिश कर रहा था ना, तो आह, वहीं दूसरी तरफ एक और जोरदार चीख निकल आती है। इस बार फिर से वह जो तीर था वह यूटर्न लेता है, वो पता नहीं दूसरी सर के जाकर लग जाता है। मैं मैं नहीं छोड़ूंगा इसको। उसके साथ में यहाँ पर वो इस बार दो तीरे बनाता अपनी एनर्जी के साथ में और उनको पीछे खींच कर फिर से छोड़ता है, लेकिन इस बार वो फिर से पलटते हैं और दो जनों के सिर के अंदर जाकर घुस जाते हैं। अबे ये ये कौन सा जादू टोना चल रहा है? यहाँ पर अब वह पूरी तरह से पागल वागल हो गया था। जब उसने देखा कि वास्तव में वो जो भी करे उसके सारे सारे तीर कभी इधर जाते हैं तो कभी उधर जाते थे। बॉस ये क्या कर रहे हैं आप? आपको पता है ना कि ऐसे आप करते रहे ना तो हमारे सभी सभी यहाँ पर ही मारे जाएंगे। और उसके साथ में यहाँ पर वो कहता है आ, आ, आप पीछे देखिए वहाँ पर क्या हो रहा है। उसके साथ वो पीछे पाता है तो वो देखता है कि कुछ जने उसके पीछे पड़े हुए मरे थे। ये ये क्या है, ये हमारे सैनिक कहाँ से मर गए? तो वहीं दूसरी तरफ वो कहता है अटैक रोक दो, ऐसा करो अब जल्दी से क्लोज फाइट के लिए तैयार हो जाओ और आगे बढ़ो।